नमस्कार आप सबीगा स्वाधत है आप देख रहें जीविन 24 और मैं हूँ आपके साथ सम्रिद्धिक उशिक नितीश कुमार की कैबिनेट में शामिल होने को बेताब है उपेंद्र कुश्वाहा क्या तेजस्वी यादफ की सीथ पर है उनकी नजर बिहार मेंनी तीश कुमार ने जब भारतिय जन्ता पार्टी से गटबंदन तोड़ कर राष्टिय जन्ता दल, आरजेडी और कॉंग्रिस के साथ मिलकर नई सरकार बनाई तो उपेंद्र कुश्वाहा के इसमें शामिल होने को लेकर खूब प्रयास लगाए गये हलांकि उनके समर्थकों को निराशा ही हात लगी उस समय यह भी कया गया कि पूर्व केंद्रियों मंत्री भी नराज हुए और उनने नई सरकार की पहली कैबिनेट विस्तार से खुद को दूर कर लिया था अब एक बार फिर बिहार में खर्मास के बाद नए मंत्रियों की कैबिनेट में शामिल होने की चर्चा लगी हुई है संभावित कैबिनेट विस्तार को लेकर उपेंद्र कुशवाहा से जब सवाल पूछा गया तो उनकी बेताभी का एहसास हुआ मंगलवार को कुशवाहा ने कहा कि मैं लोगों की सेवा के लिए राजनीती में हूँ यही वज़ा है कि हर कोई सरकार में शामिल होना चाता है उपेंद्र कुशवाहा के इस जवाब से उनके अर्मान सामने निकल कर आ गए आपको बता दे कि अभी तक अधिकारिक रूप से कैबिनेट विस्तार को लेकर सरकार की तरफ से कुछ भी नहीं कहा गया है